हेलो दोस्तों, इस वीडियो में बताने वाला हूं कि YouTube video पे कॉपीराइट क्लेम आने पर क्या हमारे चैनल को कोई नुकसान पहुंचता है कि नहीं पहुंचता है, इससे हमारे चैनल को कोई नुकसान होता है कि नहीं होता है, इस वीडियो में आपको जानकारी देने वाला हूं। तो सबसे पहले दोस्तों हमको जानना बहुत ज़रूरी है कि वीडियो पे कॉपीराइट क्लेम आता क्यों है। तो दोस्तों जितने भी हमारे भाई हैं जो नए नए यूट्यूब चैनल ओपन करते हैं, उन लोगों के वीडियो पे जो है ज़्यादातर जो है कॉपीराइट क्लेम आता है। दोस्तों उनको जो है यूट्यूब जो रूल्स है उनको मालूम नहीं होता है और इसके वजह से वीडियो पे जो है कॉपीराइट क्लेम आना स्टार्ट हो जाता है। कॉपीराइट क्लेम क्लेम आने का मकसद यही है दोस्तों, अगर आपने वीडियो बनाया, आपका खुद का वीडियो है, आपने बैकग्राउंड में कोई ऐसा सॉन्ग ऐड कर दिया है जो आपका नहीं है, किसी दूसरे चैनल से आपने उठा के ऐड कर दिया है, चाहे किसी दूसरे का वीडियो आपने कट करके अपने वीडियो में ऐड कर दिया है, जब आप अपने चैनल पे वीडियो अपलोड करोगे तो जिसका भी वीडियो रहेगा कटा हुआ आपके वीडियो के अंदर ऐड रहेगा उसको जो है मालूम हो जाएगा। और जब आप चैनल चेक करेगा कि कोई हमारा चैनल का वीडियो अपलोड तो नहीं किया है, जब देखेगा जिसका भी आपने वीडियो ऐड किया है वो देखेगा बंदा, तो आपके जो वीडियो है उस पर जो है कॉपीराइट क्लेम दे देगा। अब कॉपीराइट क्लेम देने से उसका क्या फ़ायदा है वो भी जान लीजिए। अगर आपका चैनल मोनोटाइजेशन इनेबल है तो जिस वीडियो पे कॉपीराइट क्लेम आया है उस वीडियो पे जितनी अर्निंग होगी, जितने भी पैसे आएंगे, जो कॉपीराइट क्लेम दिया है उसको मिलेगा, आपको नहीं मिलेगा। समझ आया? अगर आप जो है कॉपीराइट क्लेम से बचना चाहते हो तो आपको किसी का वीडियो चाहे किसी का भी सॉन्ग अपने वीडियो में ऐड नहीं करना है, नहीं तो ऐड करते हैं तो आपके वीडियो पे जो है कॉपीराइट क्लेम आना स्टार्ट हो जाएगा। अब जो मेन मुद्दा है दोस्तों हमारा कि कॉपीराइट क्लेम वीडियो पे आने पे क्या हमारा चैनल को कोई नुकसान पहुंचता है कि नहीं पहुंचता है। तो दोस्तों मैं आप लोग को बता दूं कि हमारा चैनल पे कोई भी नुकसान नहीं पहुंचता है। कितने भी वीडियो पे कॉपीराइट क्लेम आ जाए हमारे चैनल को कोई भी प्रॉब्लम नहीं होने वाला है। दोस्तों जब आपके वीडियो पे कॉपीराइट क्लेम आता है तो आपको एक जो है ईमेल भेज दिया जाता है, उसमें आप ध्यान से पढ़ेंगे तो उसमें लिखता है कि आपके चैनल पे कोई भी साइड इफेक्ट नहीं होने वाला है। I hope कि आपको जो डाउट था वो क्लियर हो गया होगा। अगर आपको वीडियो पसंद आता है तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और यूट्यूब से जुड़ी हुई कोई भी जानकारी आपको चाहिए तो इसमें वीडियो में कमेंट करके मेरे से पूछ सकते हैं। दोस्तों यहीं करते हैं वीडियो को समाप्त, फिर मिलेंगे कुछ नए वीडियो के साथ। जय हिंद, वंदे मातरम।